Hello parents, dear parents, आपका एक क्वेश्चन रहता है कि मैम आ, मेरा न्यूबॉर्न बेबी है और उसका आँखों में कीचड़ और आपको उसके आँखों में रेडनेस सी दिखाई दे रही है, मैं उसको किस तरह से क्योर करूँ? क्या मैं बच्चे की आँखों में काजल लगाऊँ या किसी प्रकार का ट्यूब अप्लाई करूँ या फिर कोई आई ड्रॉप डाल दूँ? मुझे किसी ने सजेस्ट किया है कि काजल लगा देने से बहुत आ, बच्चे की आँखें अच्छी रहती हैं और बच्चे का जो कीचड़ है वीचड़ है वो सब ख़त्म हो जाता है, जो आई बुगर्स हैं वो नहीं आते। तो डियर पेरेंट्स, अगर आपका इन्फेंट है, बेबी बिल्कुल नवजात है, वो वन एंड टू वीक में है और उसकी आंखें आई हुई हैं, तो ये नेचुरल है। मोस्टली छोटे छोटे बच्चे जो न्यूबॉर्न होते हैं उनकी आंखों में कीचड़ आना स्वाभाविक है। कुछ बच्चों की बहुत ज़्यादा आंखें आ जाती हैं, तो आपको परेशान नहीं होना। सिंपल वे में आपको बस अपनी बेबी की आंखों को क्लीन करते रहना है। आप अच्छी साफ़ सुथरी कॉटन बॉल लें और जो गुनगुना पानी लें उसमें कॉटन को डिप करें। पानी ऐसा होना चाहिए कि आपको वो गर्म ना लगे, हल्का गुनगुना, और उससे आप अपने बच्चे की आंखों को दिन में दो तीन बार अच्छे से पोंछ दें। कुछ दिन बाद बच्चे के जो आई बुगर्स हैं, वो कीचड़ है, वो सब ख़त्म हो जाएगा और बच्चे की आंखें एकदम साफ़ हो जाएंगी, रेडनेस भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो प्लीज़ किसी भी प्रकार का काजल, ट्यूब या आई ड्रॉप बच्चे की आंखों में ना डालें जब तक कि आपके डॉक्टर सजेस्ट नहीं करते हैं। और बच्चों की आंखों में कीचड़ आना जो इन्फेंट्स होते हैं वो बहुत ही नॉर्मल है, कॉमन है, तो इस चीज़ के लिए आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है। तो डियर पेरेंट्स, आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव जानकारी चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।